नमस्कार विद्यार्थियों, आप सभी का आपके अपने YouTube channel Rpscwithnaveensaini में स्वागत है। हमने अभी तक क्या पढ़ा है? रणथंभौर कंप्लीट किया था पिछले पार्ट में, और अब हम पढ़ेंगे जालौर। अब देखो अभी तक हमने क्या क्या पढ़ा। हमने यहाँ से शुरू किया था ancient culture civilisation of Rajasthan में कालीबंगा, आहड़, गणेश्वर, बैराठ का अध्ययन किया। उसके बाद में history of Rajasthan from eight to eighteen century किया। उसके बाद गुर्जर प्रतिहार, उसके बाद चौहान ऑफ अजमेर। अब हम दिल्ली सल्तनत के साथ संबंध पढ़ रहे हैं। तो दिल्ली सल्तनत के साथ संबंध है वो मेवाड़ के पढ़ लिए और रणथंभौर के भी पढ़ लिए। आज हम पढ़ेंगे जालौर के संबंध किसके साथ? दिल्ली सल्तनत के साथ। तो इसके आपको दो वीडियो मिलेंगे, पार्ट वन और पार्ट टू। आज हम शुरू कर रहे हैं इसको, इसलिए आज हमारा वीडियो है वो कौन सा है? पार्ट वन वाला। पार्ट टू का वीडियो कल मिलेगा। उसके बाद में जो दिल्ली सल्तनत के मेवाड़, रणथंभौर और जालौर, इन तीनों के साथ जो संबंध का ये टॉपिक था वो क्या हो जाएगा? कंप्लीट। उसके बाद में हम शुरू करेंगे राजस्थान एंड मुगल्स। तो इसमें हम मुगल काल और सांगा, मुगल काल और प्रताप, मुगल काल और मानसिंह ऑफ अजमेर, एस मानसिंह ऑफ आमेर, ऐसे हम पढ़ते जाएंगे। अब देखो कई विद्यार्थी हैं ना वो आज जुड़े हैं, कुछ कल जुड़े थे, अभी विद्यार्थी ज़्यादा जुड़ रहे हैं, नए विद्यार्थी आ रहे हैं। तो जो नए विद्यार्थी आए हैं वो एक काम करें, प्लेलिस्ट में जाएं और प्लेलिस्ट में जो Rpsc secondgrade के नाम से, वो सेकंड ग्रेड के नाम से अलग ही पीडीएफ बनी हुई है, राजस्थान का इतिहास है उसमें। तो वहाँ जाकर शुरू से लेके वीडियो सारे सीक्वेंस से डाले हुए हैं। सबसे ऊपर से वीडियो देखना शुरू करना कि पहले ये पार्ट वन, पार्ट टू, अजमेर के चौहान के तीन पार्ट, ऐसे पार्ट बाय पार्ट है वो सीक्वेंस से सारे वीडियो डाले हुए हैं। उन सारे के सारे वीडियो को देखो, उनसे नोट्स बनाओ और जो टेलीग्राम का जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, वहाँ जाओ, ज्वाइन करो उस टेलीग्राम जो चैनल है उसको। उसमें शुरू से लेके अभी तक के जितने भी वीडियो हैं उनके लिंक और उस वीडियो लिंक के जस्ट नीचे पीडीएफ दे रखी है और उससे अपने नोट्स बनाओ। ऐसे अपनी एक सुपर तैयारी करो और उन क्लासों को जल्दी जल्दी कवर करते हुए हमारे साथ आओ, मतलब बराबर आ जाओ, ये सारा कंप्लीट कर लो, है क्या नहीं? तो ये बात है। और कोर्स आपको कंप्लीट करवाया जाएगा, इसमें कोई दो राय नहीं है कि भाई थोड़ा सा करके आपको लटका दिया, यहाँ वहाँ का नहीं रखा। और सारा का सारा कोर्स निःशुल्क है। अपने आसपास जो भी भाई लोग तैयारी करते हैं सेकंड ग्रेड की, उनको भी इसके बारे में ज़रूर से ज़रूर बताओ। तो ये बात है। अब आ जाओ अपने टॉपिक पर, हम आपका ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करेंगे। और आपको कोई भी दिक्कत हो ना तो हमारे व्हाट्सएप नंबर जारी किए हुए हैं, उन पर आप संपर्क कर सकते हो। जैसे आपको कोई भी दिक्कत हो कोर्स से रिलेटेड, कोई पीडीएफ नहीं मिल रही, कोई भी मतलब क्वेरी हो तो कमेंट भी डाल दिया करो, हम जल्दी से जल्दी जवाब देने की कोशिश करेंगे। और यदि कमेंट टाइम पर नहीं मिलता, यदि कमेंट से आप संतुष्ट नहीं हो तो आप हमें व्हाट्सअप कर देना। ठीक है विद्यार्थियों, तो आ जाओ अपने टॉपिक पर। अब हम आज पढ़ेंगे जालौर के बारे में।
तो ये हमारे जैसे नोट्स हैं जालौर पर बनाए हुए, तो हम नोट्स को बाद में पढ़ेंगे, एक बार पेज लेते हैं और उस पेज के ऊपर पढ़ते हैं। तो देखो हम सबसे पहले ये पेन चूज कर लिया, एक मैप बना लेते हैं। ठीक है, एक मैप लिया, राजस्थान का रफ मैप बनाते हैं। इधर मालवा है, ये मालवा, और इस साइड है अपना दिल्ली, ये दिल्ली हो गया, और इधर है गुजरात, और यहाँ पर है अपना जालौर, और जिसके बारे में हम पढ़ेंगे। ठीक है विद्यार्थियों, शुरू करते हैं। देखो प्राचीन नाम, जो जालौर का जो प्राचीन नाम है वो क्या था? जबालीपुर था। क्या नाम था? जबालीपुर। और जबालीपुर है वो जाबालीपुर भी लिखा हुआ मिलेगा कहीं कहीं पर, जाबालीपुर। तो ये जो जबालीपुर या जो जाबालीपुर नाम है वो जाबाल ऋषि के कारण पड़ा था। और बताते हैं जो जालौर नाम है, जो अभी जालौर नाम है, वो जाल वृक्ष की यहाँ पर अधिकता होने के कारण इसका नाम क्या पड़ा था? जालौर पड़ा था। और देखिए अब यहाँ पर किसका शासन है, क्या है क्या नहीं है। तो देखो यदि आपने अजमेर के चौहान वाला पार्ट है वो ढंग से पढ़ा है, ये जालौर वाला क्लियर हो गया। अब यदि आपने पार्ट ढंग से पढ़ा है कौन सा, अजमेर के चौहान वाला, तो आपको पता है जो शुरुआत में चौहान कहाँ पर थे, सारे के सारे सांभर झील के चारों ओर थे, और वहाँ पर शाकंभरी माता का मंदिर बनाया था, और इनको सपाद लक्ष्य बोलते थे, और इनकी प्राचीन राजधानी जांगल प्रदेश थी। वो सब चीज़ें हमने डिटेल में यहाँ पर पढ़ी। अब वो अजमेर के ही चौहान है। देखो पृथ्वीराज चौहान का जो तराइन का द्वितीय युद्ध हुआ उसमें पृथ्वीराज चौहान की मृत्यु के बाद गोविंदराज यहाँ से चलकर कहाँ आया? रणथंभौर आया, और यहाँ रणथंभौर में चौहान शासकों की क्या रखी, नींव रखी थी। उसी प्रकार से अजमेर से कुछ चौहान चलकर कहाँ पर आए थे? यहाँ पर। ये जगह है नाडोल, और नाडोल कहाँ पड़ता है? नाडोल है आपके पाली में। ठीक है, और यहाँ पर चौहान शासकों की क्या रखी थी? नींव रखी थी। अब इस नाडोल के जो चौहान हैं उन्हीं में ही एक जो शासक हैं उनका नाम मैं बताता हूँ आपको, अल्हण नाम था। क्या नाम था? अल्हण नाम के एक शासक हुए थे। यहाँ पर नाम लिख देता हूँ मैं आपके यहाँ ताकि आपको ध्यान में रहे। जो अल्हण नाम के एक शासक थे, तो उनका बेटा कौन था? कीर्तिपाल। उनका बेटा था कीर्तिपाल। ये हो गया कीर्तिपाल। और कीर्तिपाल को आपको पता है, तो इसको जो मुहणोत नैणसी थे उन्होंने कीर्तिपाल को कहा था कि तू एक महान शासक। अब देखो हुआ क्या, जो ये अल्हण था इसका बेटा ये कीर्तिपाल, ये नाडोल से यहाँ से निकलता है और इधर मेवाड़ के जो सामंत सिंह हैं, यहाँ का जो शासक था उसका नाम था सामंत सिंह, उस सामंत सिंह को क्या करता है, ये पराजित कर देता है।
उसको पराजित तो कर दिया, लेकिन क्या हुआ, यहाँ पर शासन भी किया उसने पाँच सात साल, लेकिन जो मेवाड़ के जो सरदार थे, बाकी के जो रावत वगैरह होते थे, जागीरें थी आसपास की छोटी मोटी, उनको ये पसंद नहीं आया कि भाई चलो कैसा भी हो लेकिन शासक अपना ही होना चाहिए, मेवाड़ के राजघराने का ही होना चाहिए, कोई बाहर का आकर हम पर शासन करे तो ये बात ठीक नहीं है। तो उन राजाओं के सहयोग से जो ये सामंत सिंह था ना, सामंत सिंह को किसने हरा दिया था? जो कीर्तिपाल कित्तू ने। कीर्तिपाल कित्तू एक महान राजा, कित्तू एक महान राजा किसने कहा था? मुणोत नैनसी ने। कित्तू एक महान राजा, इसने क्या किया था, इस सामंत सिंह को, मेवाड़ वाले को यहाँ से भगा दिया था आक्रमण करके। और ये किस तरफ भागा, इधर वागड़ है ना, डूंगरपुर वाला ये क्षेत्र, इस साइड ये भाग गया। और यहाँ पर शासन कौन करने लग गया, कीर्तिपाल करने लग गया। लेकिन आसपास के सरदारों को लगा कि भाई कोई दूसरा राजा हम पर शासन कैसे कर रहा है, बाहर से आके कोई चौहान, हमारे वाले ही होने चाहिए गुहिल वंश के। तब जो इस सामंत सिंह का छोटा भाई होता है, उस छोटे भाई का एक नाम था, मतलब इसका जो सगाई छोटा भाई था, उसकी जो आसपास के सरदार होते हैं ना, वो सारे मिलकर उसकी क्या करते हैं, हेल्प करते हैं। उस, उसके जो छोटे भाई की, सामंत सिंह के छोटे भाई की, जिसका नाम था कुमार सिंह, इस कुमार सिंह की जो सभी सरदार हेल्प करते हैं और सभी सरदारों की सहायता से ये कुमार सिंह इस कीर्तिपाल कित्तू को यहाँ से भगा देते हैं कि चल जाओ यहाँ से, भगाया। तो ये भागकर यहाँ से कीर्तिपाल कित्तू यहाँ, इसको पता चलता था अपनी दाल यहाँ पर गलने वाली नहीं है, तो ये यहाँ से भागकर कहाँ आ जाता है, जालौर आ जाता है। और जालौर में जो एक पहाड़ी है उसका नाम है स्वर्णगिरी या सोनगिरी, स्वर्णगिरी या सोनगिरी। इस पहाड़ी पर आकर जो अपना नगर बसाता है या चौहान वंश की यहाँ पर क्या रखता है, नींव रखता है। तो जालौर के चौहानों की नींव किसने रखी, वंश की क्या रखी, नींव। तो किसने रखी नींव, कीर्तिपाल ने रखी। कब रखी, ग्यारह सौ इक्यासी ईस्वी में रखी। अब ये मैं जो चीज़ आपको समझा रहा हूँ ना, आप इसको बस शांति से सुनो। ये नहीं है कि लिखने बैठ गए, अरे कीर्तिपाल कि तू एक महान राजा, मुणोत नैनसी ने बोला, ऐसा नहीं करना है आपको, आपको तसल्ली से सुनना है। ये मैं जो आपको पढ़ा रहा हूँ ये सब कुछ मेरे स्वयं के हाथों से अच्छी राइटिंग में पेज पर नोट किया हुआ है, उसकी पीडीएफ बनाई हुई है, वो पीडीएफ हम पढ़ेंगे भी। ये सब कुछ समझाने के बाद जो नए विद्यार्थी हैं उनको मालूम नहीं है, बता देता हूँ, उसको हम पढ़ेंगे भी और वो पीडीएफ आपको टेलीग्राम पर मिलेगी भी, तो वहाँ से आप आराम से नोट करना। अभी सिर्फ समझो इस कहानी को, इस तरीके से जियो कि आपको लगे कि हम भी कीर्तिपाल के साथ घूम रहे हैं। अच्छा अच्छा, नाडोल इधर, इधर से यहाँ आया, सामंत सिंह के साइड आया, इसको भगाया, इसके छोटे भाई कुमार सिंह की सरदारों ने हेल्प की, इन्होंने वापस कीर्तिपाल को भगाया, कीर्तिपाल जालौर आया। ऐसे कहानी मतलब एकदम मूवी चलनी चाहिए दिमाग में, ठीक है। तो ये चौहान वंश की इसने क्या रखी, यहाँ पर नींव रखी। कब से कब तक, कब रखी थी, ग्यारह सौ इक्यासी ईस्वी में।
अब देखो, आपको कोई क्वेश्चन पूछ ले कि जो संस्थापक कौन है, जालोर के जो चौहान हैं उनके संस्थापक कौन है, तो संस्थापक हैं आपके कीर्तिपाल, क्योंकि इन्होंने जालोर के चौहानों की क्या की थी, स्थापना की थी। अब देखो, चूंकि ये स्वर्णगिरी सोनगिरी नामक पहाड़ी पर आकर बसे, इसी कारण जालोर के जो चौहान हैं वो सोनगरा चौहान कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं? सोनगरा चौहान। अब अलग अलग है, जैसे आपको पता है मैप में यहाँ पर बूंदी रहता है, तो बूंदी के जो चौहान हैं वो हाड़ा चौहान कहलाते हैं। सिरोही के साइड यहाँ पर जो लूम्बा था उसने यहाँ पर चौहान वंश की नींव रखी थी, तो इधर वाले जो चौहान हैं वो देवड़ा चौहान कहलाते हैं। ऐसे सब की अलग अलग क्या है, शाखाएं हैं। तो ये भी जालोर की शाखा है। जालोर के जो चौहान हैं वो सोनगरा चौहान कहलाते हैं। सोनगरा चौहान क्यों कहलाते हैं? क्योंकि ये स्वर्णगिरी सोनगिरी पहाड़ी पर आकर बसे थे। यहीं पर जालोर दुर्ग बनाया किसने? जो चौहान शासक कीर्तिपाल चौहान था, जिन्होंने इसकी इन इन लोगों की स्थापना की थी। ये चीज़ है। और देखिए, अब हम कीर्तिपाल के बारे में और चीज़ें देखेंगे। ये जो कीर्तिपाल है, इसको एक राज, जो कीर्तिपाल को एक सुंडा अभिलेख है, सुंडा अभिलेख, इस अभिलेख में इस कीर्तिपाल को राजेश्वर की उपाधि दी गई है। इसको क्या बताया गया है? राजेश्वर बताया गया है। तो ये बातें थी इसके बारे में, किसके बारे में? कीर्तिपाल चौहान के बारे में। तो अब आप एक काम कीजिए, अब इसे आगे से आगे हम पढ़ते हैं कि भाई कौन कौन से शासक आए, किस प्रकार से ये राजघराना चला चौहान वंश वाला। तो देखो, सबसे पहले तो इसमें आता है कीर्तिपाल। एक बार मैं आपके क्लियर कर दूं पूरा। कीर्तिपाल, कीर्तिपाल का शासनकाल रहता है ग्यारह सौ इक्यासी से लेके ग्यारह सौ बयासी ईस्वी तक। बहुत ही कम समय तक शासन किया इसने। अब देखो एक चीज और, जालोर के चौहान हैं वो ग्यारह सौ इक्यासी ईस्वी से लेकर तेरह सौ जो आपके ग्यारह ईस्वी है वहीं तक इनका क्या रहता है, शासन रहता है। जालोर तेरह सौ ग्यारह ईस्वी में इसमें अलाउद्दीन का आक्रमण हो जाएगा और अलाउद्दीन के आक्रमण के साथ ही वो जालोर के चौहानों को संपूर्ण क्या कर देता कर देगा, समूल नष्ट कर देगा। ठीक है, तो यहाँ तक ये चला इनका जो शासनकाल है। अब हम इस शासन को आगे बढ़ाते हैं। कीर्तिपाल का यहाँ तक रहा ग्यारह सौ बयासी ईस्वी में। उसके बाद में कीर्तिपाल के बाद में यहाँ का शासक बना समर सिंह। समर सिंह का शासनकाल रहता है ग्यारह सौ बयासी ईस्वी से लेके बारह सौ पाँच तक। समर सिंह के बाद में आता है उदय सिंह। उदय सिंह का जो शासनकाल रहता है वो बारह सौ पाँच ईस्वी से लेके बारह सौ सत्तावन ईस्वी तक।
उसके बाद में चाचिक देव आता है, चाचिक देव, इसका शासनकाल रहता है बारह सौ सत्तावन से लेकर बयासी तक, मतलब बारह सौ बयासी तक। उसके बाद में चाचिक देव के बाद में आता है सामंत सिंह। इस सामंत सिंह का जो शासन रहता है वो रहता है बारह सौ बयासी से लेकर तेरह सौ पाँच तक। और इसके बाद में आता है कानड़ देव। इसी कानड़ देव का जो बेटा होता है, कानड़ देव का आगे बेटा होता है वीरमदेव, उसी वीरमदेव से जो अलाउद्दीन खिलजी की जो पुत्री थी फिरोजा, वो एक तरफा मोहब्बत करती थी वगैरह, वो कहानी सुनी होगी आपने, वही है कानड़ देव, इसी का बेटा था वो, ठीक है। और तेरह सौ पाँच से लेकर तेरह सौ ग्यारह तक कौन शासन करता है? कानड़ देव। और तेरह सौ ग्यारह ईस्वी में हो जाता है अलाउद्दीन खिलजी का आक्रमण, और इसी के साथ जालौर के चौहानों की कहानी हो जाती है समाप्त। अब हम इनको पढ़ेंगे। अब देखो कीर्तिपाल है, वो ग्यारह सौ इक्यासी से बयासी तक शासन करता है। अब ये जो शासनकाल है इनको हम याद कैसे रखेंगे, तो देखो इनको याद रखने का एक तरीका बताता हूँ। जैसे कीर्तिपाल पहला है, याद रह जाएगा, और कानड़ देव लास्ट है, याद रह जाएगा। तो कीर्तिपाल फर्स्ट, कानड़ देव लास्ट। अब कीर्तिपाल पहला है तो जैसे जालौर के चौहानों की स्थापना हुई ग्यारह सौ इक्यासी ईस्वी में, तो ये एक साल ही रहा, तो ग्यारह सौ इक्यासी से बयासी याद रह गया इसका शासन। तो ये हुआ अपना काम कंप्लीट। अब कानड़ देव, कानड़ देव का अंतिम याद रह जाएगा तेरह सौ ग्यारह ईस्वी, ये याद रखना। अब बाकी को याद रखने का तरीका देखो, जब समर का उदय होता है, समर का मतलब युद्ध, उदय का मतलब शुरुआत होती है। जब युद्ध की शुरुआत होती है तो चाची, तो चाची हेल्प मांगने के लिए किसके पास जाती है? सामंत के पास जाती है। सामंत कौन होते थे? जैसे कोई राजा होता था, अब राजा के, राजा मान लो एक देश का प्रमुख प्रधानमंत्री, अब उसके सामंत मतलब उस जो पूरा राज्य होता था उसको छोटी-छोटी टुकड़ियों में बांट दिया, छोटे-छोटे टुकड़ों में बांट दिया, उनको बोलते थे जागीर। तो ये जागीर, ये जागीर, समझ गए। जैसे राजस्थान एक पूरा राज्य, अब नागौर की जागीर, उदयपुर की जागीर, जयपुर की जागीर। अब जैसे नागौर की जागीर है तो उसका वो जागीरदार वो सामंत होता था, ऐसे तो ये राजाओं के सामंत होते थे। तो अब देखो जब समर का उदय होगा, मतलब युद्ध की शुरुआत होगी, तो चाची हेल्प मांगने के लिए जाएगी सामंत के पास। तो सामंत कहता है कि अब राजा जी कुछ नहीं कर सकते इस समर में, तो मैं क्या करूं, अब जो करना होगा वो हमारा काना करेगा, ठाकुर जी करेंगे, वही होगा अब। तो ऐसे याद रह जाएगा। कीर्तिपाल कानड़ देव हो गया, समर सिंह, समर का उदय, तब चाची सामंत से हेल्प मांगने गई, तो सामंत ने बोला अब काना हेल्प करेगा। हो गया याद।
एक दो बार आप भी मेरे साथ रिपीट करना। अब देखो, अब टाइमिंग कैसे याद रहेगा। अब टाइमिंग अच्छा है इसका, देखो ग्यारह सौ बयासी पहला याद रह जाएगा। कैसे रहेगा देखो, ग्यारह सौ इक्यासी में स्थापना, बयासी तक ये रहा। अब ये जैसे ही हटेगा तभी ये आ जाएगा, तो ये ग्यारह सौ बयासी से ग्यारह सौ बयासी यहाँ एज it is लिख देना। अब देखो आपको याद क्या रखना है, बारह सौ पाँच, पाँच से सत्तावन और सत्तावन से बयासी। अब बयासी से वापस कहाँ आ जाओ, जैसे यहाँ बयासी से पाँच आए थे वैसे यहाँ पर बयासी से आ जाओ वापस पाँच, तो पाँच यहाँ पे लिख देना और ग्यारह लास्ट है ही। समझ गए कैसे? देखो एक बार लिख के बताऊं। पहले ग्यारह सौ बयासी से हमको चलना है बारह सौ पाँच, पाँच से चलो सत्तावन तो बारह सौ सत्तावन, और सत्तावन से चलो बयासी वापस, बारह बयासी से पाँच, पाँच से सत्तावन, इतना ही याद रखो। तो बयासी से पाँच, पाँच से सत्तावन, सत्तावन से वापस आ जाओ बयासी, तो ये बारह सौ बयासी, और बयासी से वापस कहाँ आ जाओ पाँच, तो बारह सौ बयासी से वापस आ गए हम तेरह सौ पाँच, और तेरह सौ पाँच से तो हमको अंतिम मालूम ही है कि तेरह सौ ग्यारह में हो जाएगा अलाउद्दीन का आक्रमण। तो इस प्रकार हो गई डेट याद। तो इस प्रकार से हमें अपने दिमाग में क्या बनाना चाहिए, ढांचे बनाने चाहिए, जिससे हम इनको आसानी से याद कर सकें। आ गई बात समझ में? अब देखो आगे की स्टोरी, ये आगे की स्टोरी मैं आपको यहीं बता दूं, थोड़ा सा रब कर दूं। अब देखो यहाँ बराबर में लिख के अच्छे से बता देता हूँ, नया पेज ले लेते हैं, इस पेज पर आ जाओ। अब देखो चूंकि जो पुराने विद्यार्थी हैं उनको तो मालूम है, नए विद्यार्थियों को मालूम नहीं है, तो एक बार आप समझ लीजिए। जैसे ये राजस्थान है, ये राजस्थान का मैप हो गया, यहाँ पर अपना रणथंभौर हो गया, ये हो गया रणथम, अरे सॉरी रणथंभौर क्या, जालौर, अभी वो कल वाला ही दिमाग में चल रहा है। यहाँ पर हो गया अपना जालौर और यहाँ हो गया दिल्ली। अब हमें देखो दिल्ली सल्तनत के साथ जो संबंध पढ़ने हैं वो किसके पढ़ने हैं, दिल्ली। और दिल्ली में यह नहीं कि पूरा दिल्ली का शासन पढ़ना है कब से लेकर औरंगजेब, औरंगजेब तक, नहीं, दिल्ली में भी सल्तनत काल, और सल्तनत काल चलता है बारह सौ, जो आपके इसकी एक डेट है, एक्चुअल डेट एक, एक सेकेंड, वो मेरे थोड़ी याद आ रही, हाँ बारह सौ पाँच से लेकर पंद्रह सौ छब्बीस ईस्वी तक, बस यही पढ़ना है हमको। दिल्ली का सिर्फ इतना ही ध्यान में रखना, दिल्ली सल्तनत काल। और इस टाइमिंग पीरियड के दौरान बारह सौ पाँच से पंद्रह सौ छब्बीस ईस्वी के दौरान जालौर और इनके बीच में क्या संबंध रहे। अब जालौर भी आगे पीछे खूब है भाई, जालौर का तो आज से सौ साल पहले वो भी तो जालौर का इतिहास ही है, लेकिन नहीं, बस इसी टाइमिंग पीरियड के दौरान दिल्ली और जालौर के बीच क्या संबंध रहे थे वही हमको पढ़ने। सिलेबस इतना अच्छा दे रखा है सेकंड ग्रेड का, हर चीज़ क्लियर है, बहुत ही कम मैटर पढ़ना है आपको, और उन्हीं में से क्या आते हैं, क्वेश्चन आते हैं। अब देखो होता क्या है, जालौर के इधर मैं शासक लिख दूं सारे, कौन कौन रहे।
तीन, चार, पाँच और छः, ठीक है। और इधर है कीर्तिपाल चौहान, ये हो गया कीर्तिपाल चौहान। बताइए कैसा समझ में आ रहा है? समझ में आ रहा है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अन्य लोगों तक उसको शेयर कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। कंजूसी नहीं भाई, कंजूसी बिल्कुल नहीं चलेगी। ग्यारह सौ बयासी से लेकर बारह सौ पाँच तक। उसके बाद में उदय सिंह, समर का उदय हुआ ना, बस वही है फिर बारह सौ पाँच से लेकर बारह सौ सत्तावन तक। चाचिक देव, चाचिक देव हो गए बारह सौ सत्तावन से लेकर बारह सौ बयासी तक। देखो भाई, नए वाले जो विद्यार्थी हैं वो शुरू से वीडियो को देखना प्रारंभ करें ना, तब आएगा उनको आनंद। क्योंकि अब मैं दिल्ली वाले बताऊंगा तो दिल्ली वाले अभी मैं आपको बताऊं तो आपको नए लगेंगे, लेकिन मैं उनको शुरू से बता दूंगा। लेकिन पहले से देखा हुआ होना तो सारे नाम आपको क्या हो जाएंगे, याद हो जाएंगे। तेरह सौ पाँच से ग्यारह, ये इधर तो है जालौर का मामला। अब इनकी इधर टक्कर किससे होगी, दिल्ली वाले कौन है? देखो दिल्ली में ग्यारह सौ बानवे ईस्वी में मोहम्मद गोरी यहाँ पर आक्रमण करता है और यहाँ पर हरा देता है, मुस्लिम सत्ता यहाँ स्थापित हो जाती है। तो वो मोहम्मद गोरी वापस चला जाता है अपने गजनी और पीछे अपना छोड़ के जाता है प्रतिनिधि, उसका नाम था आपके कुतुबुद्दीन ऐबक। और बारह सौ छह ईस्वी में किसकी मृत्यु हो जाती है? कुतुबुद्दीन ऐबक की, कुतुबुद्दीन ऐबक नहीं, मोहम्मद गोरी की। तो फिर बारह सौ छह ईस्वी में यहाँ पर हो जाती है गुलाम वंश की स्थापना और ये गुलाम वंश चलता है बारह सौ नब्बे ईस्वी तक। इसके बाद में किसकी स्थापना होती है? खिलजी वंश की। ये पीछे के वीडियो में सारा समझा रखा है, अच्छे से जाके देखो। तो अब क्या होता है, तो बारह सौ छह से लेकर बारह सौ दस ईस्वी तक शासक कौन रहेगा दिल्ली का? कुतुबुद्दीन, ठीक है। कुतुबुद्दीन के बाद में बारह सौ दस ईस्वी से लेकर बारह सौ छत्तीस ईस्वी तक कौन रहेगा? इल्तुतमिश। अब इल्तुतमिश के जाने के बाद बारह सौ छत्तीस से लेकर बारह सौ चालीस ईस्वी तक कौन रहेगी? इसकी बेटी जिसका नाम है रजिया सुल्तान। फिर बारह सौ चालीस से लेकर बारह सौ बयालीस, बारह सौ बयालीस से लेकर बारह सौ चौवालीस, इसमें क्या होते हैं, इसके जो दो भाई होते हैं रजिया के, वो दोनों भाई रहते हैं यहाँ पर। ये बारह सौ बयालीस से ये छियालीस कर लो यहाँ पे, ठीक है। वो थोड़ा सा आगे पीछे, मतलब इजेक्ट आपको पता है पंद्रहवीं शताब्दी से पहले का जो इतिहास है ना, वो मतलब इतना टुकड़ों में बंटा हुआ है कि मतलब इतनी इजेक्ट डेट वगैरह यहाँ की नहीं मिलती है, लेकिन फिर भी आप लिख लीजिए। देखो बारह सौ चालीस से बयालीस तक जो रजिया का भाई था बहराम, ये बहराम रहा। और बारह सौ बयालीस से लेकर और बारह सौ छियालीस ईस्वी तक चार साल रहा था। इसी का रजिया का भाई था अलाउद्दीन मसूद शाह। क्या नाम था? अलाउद्दीन मसूद शाह। अब बारह सौ छियालीस से लेकर बारह सौ छियासठ ईस्वी तक रहता है नासिरुद्दीन महमूद, नासिरुद्दीन महमूद।
और बारह सौ छियासठ से लेकर बारह सौ छियासी ईस्वी तक रहता है। इस नासिरुद्दीन का जो सेनापति था वो बन गया बाद में आगे जाकर प्रधानमंत्री था वो बलबन। और बारह सौ छियासी से लेकर नब्बे तक का काल ऐसे ही चला था, मतलब उधर उठाओ पटक विद्रोही होते रहे, ठीक है, छोटे छोटे बच्चे थे उनको कभी शासक बनाया कभी नहीं बनाया, ये वो चलता गया। और बारह सौ नब्बे ईस्वी में हो जाती है खिलजी वंश की स्थापना। ये गुलाम वंश इतना ही है, यहाँ से लेकर ये गुलाम वंश इतना ही चला बारह सौ नब्बे तक। फिर बारह सौ नब्बे में होती है खिलजी वंश की स्थापना और खिलजी वंश का प्रथम शासक जलालुद्दीन खिलजी रहता है। ये चलता है यहाँ से लेकर यहाँ तक बारह सौ नब्बे से छियानवे, और फिर बारह सौ छियानवे से लेकर तेरह सौ सोलह तक बीस साल कौन रहा? अलाउद्दीन खिलजी। और यही अलाउद्दीन खिलजी तेरह सौ सोलह में मृत्यु से पाँच साल पूर्व, मतलब कि तेरह सौ ग्यारह इसके बीच में ही आएगा, यहाँ पर जालौर पर आक्रमण करेगा और इस कानड़ देव और ये कहानी कर देगा खत्म। आगे बात समझ में। अब इनकी आपस में टक्कर कराने के लिए मैंने इनको साथ में लिखा है। ये टाइम इसीलिए खराब किया, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है, अलग से आप अपनी कॉपी में नोट कर लेना। अब रही बात ये कि ये इधर वाले याद कैसे होंगे, तो आप पीछे के वीडियो देखते देखते आओगे ना तो आपको वैसे ही याद हो जाएंगे। ये बार बार मैंने रिपीट किए और repeat practice made a man perfect, जितनी आप प्रैक्टिस करोगे उतना ही आपको याद होता जाएगा। आ गई बात समझ में। अब देखिए कीर्तिपाल के बारे में मैंने आपको बता दिया कि कीर्तिपाल था, ये कीर्तिपाल को सुंडा अभिलेख में राजेश्वर कहा गया और कीर्तिपाल ने मेवाड़ के जो शासक था सामंत सिंह उसको पराजित किया था। फिर उसका छोटा भाई था कुमार सिंह, तो उसने सामंत जो आसपास के जो जागीरदार वगैरह सरदार थे उनकी सहायता से कीर्तिपाल को वापस हटाया। फिर कीर्तिपाल जालौर के चौहानों की ग्यारह सौ इक्यासी ईस्वी में क्या करता है, यहाँ पर आकर स्थापना करता है। ये स्वर्णगिरी सुवर्णगिरी पहाड़ी पर आकर बसते हैं, यहीं रहते हैं, इसके कारण इनका नाम जो सोनगरा चौहान रहा। तो ये ये बात थी कीर्तिपाल के बारे में। अब कीर्तिपाल हो गया कंप्लीट। अब आता है समर सिंह। अब समर सिंह ने कोई ज़्यादा बड़ा कोई कार्य नहीं किया। कीर्ति समर सिंह ने अपनी शक्ति को बढ़ाने के लिए एक काम ज़रूर किया था कि भाई अपने जो शक्ति वगैरह बढ़ जाए और हम आसपास के पड़ोसियों से क्या रखेंगे, अच्छे संबंध रखेंगे तो ठीक है, भविष्य में युद्ध नहीं होगा। तो इधर जालौर के इधर ही क्या है, गुजरात। तो गुजरात का एक था भीम सेकंड, चालुक्य शासक था भीम सिंह सेकंड। भाई इसके युद्ध वगैरह होते थे ना अपने पृथ्वीराज चौहान के साथ, अजमेर का जो पृथ्वीराज चौहान था उसके साथ भीम सिंह सेकंड की कहानी है ना कि आबू की एक राजकुमारी थी, तो आबू की राजकुमारी से शादी करने की इच्छा, उसका नाम था इंछिनी, इंछिनी से शादी करने की इच्छा थी भीम सेकंड की, लेकिन इंछिनी की खुद की इच्छा थी पृथ्वीराज चौहान से शादी करने की। फिर इनके बीच में क्या होता है, युद्ध होता है, वही भीम सेकंड है। तो ये जो समर सिंह होता है ये क्या करता है, अपनी पुत्री लीला देवी होती है उसका विवाह कर देता है चालुक्य भीम सेकंड के साथ।
बस ये काम इसने किया था और इतना कुछ नहीं दे रखा है कि इसने ये वो ऐसा कुछ नहीं किया। ठीक है, ज़्यादा ऐसे महत्वाकांक्षी शासक नहीं था कि अपने साम्राज्य को बढ़ाता ही जाए बढ़ाता ही जाए, हमको और हासिल करना है, आसपास के सभी जो शासक हैं उनको हरा देना है, ऐसी बात नहीं थी। इसके बाद में आता है उदय सिंह। उदय सिंह बहुत ही पराक्रमी वीर शासक था। ये सब कार्य किए थे इसने, मतलब जालौर का जो दुर्ग है उसको सुदृढ़ बना लो, और उसने मतलब जीतने की नीति भी अपनाई थी। ये देखो कितना लंबा शासन है, 1205 से लेकर सत्तावन तक, मतलब लगभग बावन साल तक इसने राज किया। इसने अपने राज्य को खूब फैलाया, इधर गुजरात साइड यहाँ तक टच करवा दिया, इधर मेवाड़ की सीमाएं, इधर मंडोर तक जीत लिया, मंडोर जोधपुर में है ना अभी, वहां तक जीत लिया। मतलब उदय सिंह के समय उत्तर भारत में ये एक बहुत बड़ा राज्य था, बहुत ही पावरफुल जो शासक के रूप में इसकी छवि थी। तो इसके बारे में क्या क्या है उसका हम अध्ययन करते हैं। अब देखिए उदय सिंह के बारे में। अब देखो ये ग्यारह सौ इक्यासी से बयासी ईस्वी की बात थी, तब देखो यहाँ पर गुलाम वंश की स्थापना ही नहीं हुई थी, तो इनके दिल्ली सल्तनत के साथ कोई भाई झगड़ा वगैरह कुछ नहीं था। उसके बाद में बारह सौ बयासी से लेके बारह ग्यारह सौ बयासी से लेके बारह सौ पाँच ईस्वी तक का समय समर सिंह का था, लेकिन समर सिंह के समय भी यहाँ देखो बारह सौ छह ईस्वी में गुलाम वंश की स्थापना होती है, जब जो कुतुबुद्दीन ऐबक है वो बनता है गुलाम वंश का पहला शासक। लेकिन तब भी इसका शासनकाल तो चला गया बारह सौ पाँच ईस्वी, मतलब गुलाम वंश के बनने से एक साल पहले ही, तो इसके समय में भी दिल्ली को लेकर कोई भी कार्यवाही नहीं हुई। अब देखो जैसे ही ये शासक बना बारह सौ पाँच ईस्वी में उदय सिंह, और उदय सिंह के शासक बनते ही एक साल बाद गुलाम वंश की हो गई स्थापना। ठीक है, और हमको पढ़ना भी इसी ड्यूरेशन में, क्योंकि दिल्ली सल्तनत काल से ही पढ़ना है, पहले वालों को पढ़ना ही नहीं। हमें पढ़ना कहाँ से है? बारह सौ पाँच से लेकर पंद्रह सौ छब्बीस ईस्वी के बीच में ये दिल्ली सल्तनत काल है, इसके बीच में पढ़ना है। तो अब इसके बीच में कौन आता है? पहला ही शासक ये आता है। देखो टक्कर कराओ, बारह सौ पाँच ईस्वी से दिल्ली सल्तनत काल शुरू और बारह सौ पाँच ईस्वी से उदय सिंह का समय शुरू। तो बस अब यहीं से होगी कहानी शुरू। अब हुआ क्या, बारह सौ छह से लेकर बारह सौ दस ईस्वी तक कुतुबुद्दीन ऐबक का शासन था, लेकिन कुतुबुद्दीन ऐबक ने जैसे ही जैसे तैसे गुलाम वंश की स्थापना की, वो अपने दिल्ली को ही मजबूत करने में लगा हुआ है, इसलिए इसके शासनकाल को लेकर जालौर पर कोई आक्रमण नहीं हुआ। ठीक है, उसके बाद में शासक बना बारह सौ दस ईस्वी से लेकर बारह सौ छत्तीस ईस्वी तक रहा इल्तुतमिश। इल्तुतमिश ने देखा कि भाई ये उदय सिंह है, ये बड़ी तेजी से सा-, भाई साम्राज्य को बढ़ा रहा है, अपना इतना चौड़ा भूभाग फैला लिया इसने यहाँ तक, और बहुत ही मजबूत शासक है। तो इसको दिल्ली वाले जो शासक था इल्तुतमिश, इसके समय का, उदय सिंह के समय का, उसको खतरा महसूस हुआ कि ये नहीं कि ये साम्राज्य बढ़ाते बढ़ाते पूरी दिल्ली को ही लील जाए, हमको ही निकल जाए, इतना बड़ा शासन बढ़ा ले, तो जो साम्राज्य बढ़ा ले। तो इस डर के कारण इल्तुतमिश ने किया था उदय सिंह के जो राज्य है जालौर पर आक्रमण।
लेकिन चूंकि उस समय उदय सिंह बहुत ही शक्तिशाली शासक था, इसलिए उदय सिंह ने इल्तुतमिश का सफलतापूर्वक सामना किया और उसको यहाँ पर विजय नहीं होने दिया और उसकी सेना को भगा दिया यहाँ से। इल्तुतमिश ने इसके शौर्य और पराक्रम को देखकर भाग जाना ही उचित समझा। इतना पावरफुल था उदय सिंह। अब चूंकि दिल्ली का सुल्तान और जालौर पर आक्रमण करके यहाँ पर सफलता हासिल नहीं कर सका, इस कारण उदय सिंह की कीर्ति दूर दूर तक फैल गई कि भाई उदय सिंह जी राजा जी वास्तव में बहुत सूरवीर हैं, इतने पराक्रमी राजा हैं कि दिल्ली का सुल्तान, दिल्ली की राजगद्दी, मतलब दिल्ली तो शक्ति का केंद्र था, मतलब भारत में सबसे शक्तिशाली कौन जिसका दिल्ली पर राज। तो बोले दिल्ली का सुल्तान इतना शक्तिशाली और उसको उदय सिंह जो हमारे राजा जी हैं उन्होंने उनको हरा दिया, तो इसकी कीर्ति दूर दूर तक फैल गई थी। और बताते हैं कि उसी समय उदय सिंह ने गुजरात के जो लवण प्रसाद नाम का शासक था उसको भी हरा दिया और अपने राज्यों का और विस्तार किया, मंडोर तक अपने भूभाग को फैला लिया। तो ये चीज हुई थी। और दिल्ली सल्तनत की तरफ से जालौर पर पहला जो आक्रमण हुआ था, जो आक्रमण इल्तुतमिश ने किया था, वो आक्रमण कब हुआ था? 1228 ईस्वी में हुआ। अब क्या हुआ, बारह सौ सत्तावन में जाकर उदय सिंह की हो जाती है मृत्यु और उसके बाद में ये राज्य किसके हाथ में आता है? चाचिक देव के। तब पंडित दशरथ शर्मा इस चीज को लेकर बताते हैं कि उदय सिंह की मृत्यु के समय जालौर है वो उत्तर भारत का संभवतः सर्वाधिक शक्तिशाली राज्य था। ये बात कौन बताते हैं? इतिहासकार पंडित दशरथ शर्मा। ठीक है, अब देखो इसके बाद में क्या होता है, चाचिक देव। अब चाचिक देव का जो समय शुरू हुआ तब यहां पर किसका समय शुरू हो रहा है? तो देखो अब बीच में ये एक ही आक्रमण हुआ बारह सौ अट्ठाईस ईस्वी में और कुछ नहीं हुआ जलालुद्दीन का। ठीक है, जो जलालुद्दीन क्या सॉरी इल्तुतमिश का ये एक ही आक्रमण था। अब इसके बाद में एक चीज और होती है, वो क्या होती है, जब बारह सौ सत्तावन ईस्वी में चाचिक देव का जब शासन होता है तो उस समय यहाँ पर इसकी टक्कर में कौन है? ये नासिरुद्दीन महमूद है। अब चूंकि बारह सौ सत्तावन में चाचिक देव का तो शासन शुरू हुआ है और नासिरुद्दीन का अब खत्म होने वाला है। देखो बारह सौ सत्तावन है, अब नौ साल बाद में तो इसका शासन क्या हो जाएगा, खत्म हो जाएगा। इसका शासन है वो अंतिम चरण की ओर चल रहा है और इसका भी क्या हुआ है, शुरू हुआ है। और बताते हैं कि नासिरुद्दीन का जो प्रधानमंत्री था ये बलबन, ये बहुत ही चतुर था। ये उस समय शासक नहीं था, उसके मरने के बाद बना। लेकिन बताते हैं कि ये नासिरुद्दीन महमूद को एकदम रिमोट रिमोट की तरह इस्तेमाल करता था कि बस अब इसको किस तरफ चलाना है, ये बलबन के इशारे पर ही चलता था। और बताते हैं कि दिल्ली पर लगातार पीछे से क्या हो रहे थे, मंगोलों के आक्रमण हो रहे थे। मंगोल थे वो हरदम ये इधर आए नहीं लड़ने और ये पीछे क्या कर देते थे, दिल्ली पर आक्रमण। तो उनको दूसरा राज्य जीतने की बजाय अपनी गद्दी की ज़्यादा चिंता रहती थी, किनको, दिल्ली के शासकों को। इस वजह से चाचिक देव के समय में यहाँ पर कोई आक्रमण नहीं होता है और चाचिक देव भी यहाँ से सेफ अपना शासन जो राजपाट यहाँ संभाल कर अपने जीवन का आनंद लेकर गुजर जाता है। आगे बात समझ में।
उसके बाद में आता है सामंत सिंह। कौन बनता है? सामंत सिंह। अब देखो सामंत सिंह की क्या खास बात है, सामंत सिंह को लेकर बताएंगे हम आपको। ये सामंत सिंह, एक डेट रह गई पीछे, सॉरी विद्यार्थियों, एक मिनट देखना। ये बारह सौ अट्ठाईस ईस्वी में उदय सिंह के समय में आक्रमण किया था किसने? इल्तुतमिश ने। और एक बार बारह सौ चौपन ईस्वी में, बारह सौ चौपन ईस्वी में भी उदय सिंह का ही समय था। उस समय इसकी टक्कर में कौन था? देखो बारह सौ चौपन में था नासिरुद्दीन महमूद। तो ये नासिरुद्दीन महमूद है वो बारह सौ चौपन में आक्रमण करता है। किस पर आक्रमण करता है? यहाँ पर जालौर पर आक्रमण करता है। लेकिन उस समय नासिरुद्दीन के महमूद के समय यहाँ पर कौन शासन कर रहा था? उदय सिंह कर रहा था। तो उदय सिंह ने और उस आक्रमण को क्या कर दिया था? विफल कर दिया था। मतलब जो कि इस उदय सिंह के समय दिल्ली पर दो बार आक्रमण हुए थे, एक तो बारह सौ अट्ठाईस ईस्वी में और एक बारह सौ चौपन ईस्वी में। ठीक है, ये थोड़ा पॉइंट था वो दिमाग से स्प्लिट हो गया। मैं आगे सोच रहा था कि मतलब आगे इस प्रकार से आगे एक नया मैप बनाकर और घुमा दूं। ठीक है, अब देखो, अब चाचिक देव के समय में कोई आक्रमण नहीं हुआ। अब आक्रमण सीधा सीधा कहाँ जाकर होगा? सामंत सिंह के समय में। अब देखो सामंत सिंह के समय में आक्रमण कब होगा? बारह सौ इक्यानवे ईस्वी में। अब जैसे ही सामंत सिंह का समय शुरू हुआ, यहाँ देखो बारह सौ बयासी ईस्वी, उसके बाद में जैसे बारह सौ नब्बे ईस्वी आया और उसके बाद में आया बारह सौ इक्यानवे। तो बारह सौ इक्यानवे में जालौर पर फिर आक्रमण होता है किसका? दिल्ली के सुल्तान का। और बारह सौ इक्यानवे ईस्वी में दिल्ली का सुल्तान कौन है? जलालुद्दीन खिलजी। अब देखो बारह सौ इक्यानवे ईस्वी में जलालुद्दीन खिलजी खिलजी ने रणथंभौर पर आक्रमण किया था। याद आया? अभी पढ़ा था हमने कल कल वाले वीडियो में ही। तो उसके थोड़े दिनों के आगे पीछे ही यहाँ पर जालौर पर भी जो जलालुद्दीन खिलजी है उसने क्या किया था? आक्रमण किया था। तो बारह सौ इक्यानवे ईस्वी में यहाँ का शासक सामंत सिंह और दिल्ली का शासक जलालुद्दीन खिलजी, तो ये आकर इस पर क्या करता है? सामंत सिंह पर आक्रमण करता है। अब बताते हैं कि जलालुद्दीन खिलजी है वो खुद ऐसा कुछ नहीं था कि भाई हमको इतना जीतना है उतना जीतना है, लेकिन जो जलालुद्दीन का भतीजा था अलाउद्दीन खिलजी, ये इसको हरदम मतलब भड़काता रहता था कि चाचू इधर आक्रमण करो, चाचू इधर आक्रमण करो। ठीक है, क्योंकि जलालुद्दीन इसका क्या लगता था? चाचा लगता था। चाचा भी था और ससुर भी था। क्यों? क्योंकि अलाउद्दीन खिलजी ने अपनी चचेरी बहन से ही शादी की थी। ठीक है, तो इसी वजह से फिर बारह सौ छियानवे में अलाउद्दीन खिलजी है वो अपने चाचा या जो ससुर बोल दो इनका क्या कर दिया था? गला घोंट दिया था, इनकी हत्या कर दी थी और खुद बैठ गया खिलजी वंश का शासक बनकर। ये बात हुई थी। तो अब जलालुद्दीन आक्रमण जरूर करता है सामंत सिंह पर, लेकिन सामंत सिंह क्या होता है, इसकी आसपास के राजाओं से बॉन्डिंग शानदार थी। यहाँ का जो बघेल शासक था वो भी इसकी हेल्प करता है और आसपास के जितने भी राजा थे वो हेल्प करते हैं और इनकी हेल्प से सामंत सिंह है वो जलालुद्दीन को यहाँ से भागने पर क्या कर देता है? मजबूर कर देता है। इस प्रकार जालौर पर दिल्ली सल्तनत वालों की वजह से कोई आंच नहीं आती है।
अब इसके बाद में और जालौर के चौहानों का सबसे मोस्ट इंपोर्टेंट जो शासक है वो कौन है? कानड़देव चौहान है। जैसे रणथंभौर वालों में सबसे इंपोर्टेंट कौन था? हमीर था। उसके बारे में लंबी चौड़ी स्टोरी I, एक पार्ट बना वीडियो का पूरा उसके ऊपर। उसी प्रकार से जालौर वालों में सबसे इंपॉर्टेंट है कानड़देव चौहान, और कानड़देव चौहान को लेकर हम अगले वीडियो में पढ़ेंगे। यहाँ तक आपको कैसा समझ में आया जरूर बताना कमेंट बॉक्स में। अब आओ हम इतनी जो स्टोरी पढ़ी भाई कानड़देव तो कल पढ़ेंगे नेक्स्ट वीडियो में। अब इतना जो मटेरियल हमने पढ़ा है इसको हम अपने नोट्स में पढ़ लेते हैं। तो आ जाओ नोट्स पर, ये हमारे हैं नोट्स, पढ़ो इनको। दिल्ली सल्तनत और जालौर, ये अपना पार्ट है फर्स्ट। ये पीडीएफ है वो आपको टेलीग्राम पर मिलेगी और टेलीग्राम का लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। प्राचीन नाम जाबालीपुर, जाबाल ऋषि के कारण। जाल वृक्ष की अधिकता से जालोर नाम पड़ा। सुवर्णगिरी सोनगिरी पहाड़ी पर जालोर दुर्ग होने के कारण यहाँ के चौहान शासक सोनगरा चौहान कहलाए। जालोर के चौहानों का संस्थापक कौन था? कीर्तिपाल चौहान। और ग्यारह सौ इक्यासी ईस्वी में इसने क्या की थी? स्थापना। इसने चौहानों की सोनगरा शाखा की क्या की थी? स्थापना। सोनगरा क्यों कहला कहलाए? सुवर्णगिरी या सोनगिरी पहाड़ी पर रहने के कारण। ठीक है। कीर्तिपाल चौहान देखो प्रथम शासक था और कानड़देव चौहान क्या है? अंतिम है। ये डायग्राम मैंने बताया बनाया था। ग्यारह सौ इक्यासी से बयासी इसका शासनकाल। इसके बाद में समर सिंह, इसका बारह सौ ग्यारह सौ बयासी से बारह सौ पाँच। इसके बाद में उदय सिंह, उदय सिंह का बारह सौ पाँच से सत्तावन। उसके बाद में चाचिक देव का सत्तावन से बयासी। उसके बाद में सामंत सिंह का बयासी से पाँच। और उसके बाद कानड़देव चौहान का तेरह सौ पाँच से तेरह सौ ग्यारह ईस्वी। और तेरह सौ ग्यारह ग्यारह में क्या हो जाएगा? अलाउद्दीन खिलजी का आक्रमण। और इनको किस प्रकार से याद रखना है? समर का जब उदय होता है तो चाची सामंत को याद करती है। सामंत कहता है कि अब तो काना ही रक्षा करेंगे। तो ये चीज है, ये देखना आप, वीडियो पहले बता दिया था आपको डिटेल से, अब बस इनको पढ़ते जाओ। कीर्तिपाल ने मेवाड़ के शासक सामंत सिंह को पराजित किया था और मुणोत नैण सिंह ने कीर्तिपाल को कितु एक महान शासक कहता है। यह बताता है कि कितु एक महान शासक किसने कहा था? मुणोत नैण सिंह ने। सुंडा अभिलेख में कीर्तिपाल को राजेश्वर भी कहा गया है। इसके बाद में कीर्तिपाल के बाद में समर सिंह आता है। कौन सा समर सिंह? ये वाला सेकंड नंबर वाला, ये समर सिंह। समर सिंह ने अपनी पुत्री लीला देवी का विवाह चालुक्य शासक भीम सेकंड के साथ किया था। ये बता दी मैंने आपको। समर सिंह के बाद में कौन आता है? ये रहा यहाँ पर। समर सिंह के बाद में आता है उदय सिंह। उदय सिंह के बारे में क्या है? उदय सिंह ने इल्तुतमिश का सफलतापूर्वक सामना किया था तथा गुजरात के लवण प्रसाद को परास्त किया था। उदय सिंह ने अपने राज्य का काफी विस्तार किया और मंडोर तक के भूभाग को जीत लिया।
दिल्ली सल्तनत की तरफ से जालौर पर पहला आक्रमण 1228 ईस्वी में उदय सिंह के समय हुआ था। किसके द्वारा किया गया था? इल्तुतमिश के द्वारा। ये इल्तुतमिश ने उदय सिंह पर जो आक्रमण किया ना, ये कब किया था? 1228 ईस्वी में किया था और यही दिल्ली सल्तनत की ओर से जालौर पर पहला आक्रमण था। ये पेज पहला कंप्लीट। यहाँ पर क्या है, वो कैम स्कैनर का लोगो आ गया, इस वजह से आपको साफ दिखाई नहीं दे रहा है। यहाँ पर लिखा हुआ है 1228 ईस्वी में उदय सिंह के समय इल्तुतमिश द्वारा किया गया, ये लाइन लिखी हुई है यहाँ पर। आगे बढ़ो। पंडित दशरथ शर्मा के अनुसार उदय सिंह की मृत्यु के समय जालौर उत्तर भारत का संभवतः सर्वाधिक शक्तिशाली राज्य था। जालौर के चौहानों ने ग्यारह सौ इक्यासी ईस्वी से लेकर तेरह सौ ग्यारह ईस्वी तक शासन किया। ये पूरी इनके शासन की डेट। और देखो ये कीर्तिपाल चौहान के बारे में मैंने जो स्टोरी बताई ना, वो मैंने यहाँ पर आगे लिख दी। कीर्तिपाल चौहान नाडोल पाली के चौहान शासक अलण का बेटा था। इसने मेवाड़ के सामंत सिंह को हराकर कुछ समय वहां शासन किया, लेकिन बाद में सामंत सिंह के छोटे भाई कुमार सिंह ने वहां से इसे निकाल दिया। दिल्ली सल्तनत काल का समय 1205 से 1526। दिल्ली सल्तनत की ओर से जालौर पर दूसरी बार आक्रमण बारह सौ चौपन ईस्वी में नासिरुद्दीन महमूद के द्वारा किया गया और इस आक्रमण को भी उदय सिंह ने सफल नहीं होने दिया। तो उदय सिंह के समय में कितने आक्रमण हो गए? दो, एक बारह सौ अट्ठाईस ईस्वी में इल्तुतमिश के द्वारा और एक बारह सौ चौपन ईस्वी में नासिरुद्दीन महमूद के द्वारा। तो ये जो फैक्ट है ये आपको बार बार रिपीटेशन से याद होंगे। एक बार अपने हाथों से नोट्स बनाओ तो सही, एक बार अपने हाथों से बनाए हुए नोट्स को रिवाइज करके तो देखो याद होता है कि नहीं होता है। देखना, ट्राई जरूर करना, बिल्कुल हंड्रेड परसेंट गारंटी के साथ आपको याद होगा। आगे देखो, ये दो बार आक्रमण हो गया। अब तीसरी बार आक्रमण होता है बारह सौ इक्यानवे ईस्वी में दिल्ली सुल्तान जलालुद्दीन खिलजी ने सामंत सिंह पर आक्रमण करता है, लेकिन सामंत सिंह आसपास के राजाओं के सहयोग से आक्रमण का डटकर मुकाबला करता है और जलालुद्दीन को भगा देता है। अब आगे आएगा अलाउद्दीन खिलजी। अलाउद्दीन खिलजी का टाइम पीरियड है बारह सौ छियानवे से तेरह सौ सोलह ईस्वी। और अब देखो ये सामंत सिंह तक हमने पढ़ लिया और सामंत सिंह तक ये बात खत्म हो गई। अब आगे आ, आएगा कानड़देव चौहान और कानड़देव चौहान के समय में इसकी टक्कर होगी अलाउद्दीन खिलजी के साथ और मैच होगा रोमांचक। और इस मैच को आप देखोगे अगले पार्ट में। तो इस वीडियो में इतना ही। और यहाँ पर जो मैंने ये नोट्स में ये बनाया ना, ये चार्ट आप बहुत अच्छे से बना लेना, किसकी टक्कर किससे। और ये इधर दिल्ली वाले शासक, इसका देखो ये मैंने जूम इन कर दिया, ये एक मिनट, ये जूम आउट करके देखो, ये ज़्यादा जूम किया हुआ है। अब यहाँ पर स्क्रीनशॉट लेना और किसकी टक्कर किससे हो रही है और किसका शासनकाल है कहाँ से कहाँ तक, ये सारा अच्छे से नोट करके रखना। ठीक है, वीडियो कैसा लगा ये आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। वीडियो को लाइक करना, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करना। चैनल के बारे में आस पड़ोस सब जगह ढिंडोरा पिटवा दो कि भाई सेकंड ग्रेड की तैयारी फ्री में करवाई जा रही है। ठीक है विद्यार्थियों, धन्यवाद, मिलते हैं अगले पार्ट में।